सुशांत सिंह राजपूत की जिंदगी और मौत से पहले के लम्हों पर आधारित बताई जा रही फिल्म NyAY-The Justice का पहला टीजर रिलीज हो गया है। 58 सेकंड्स के इस टीजर को देख कोई भी बता सकता है कि फिल्म सुशांत की मौत से पहले के कुछ महीनों और फिर बाद में हुए इवेंट्स पर बेस्ड है। लेकिन सवाल ये है कि क्या 58 सेकंड का ये टीजर फिल्म में सुशांत की मौत के जिम्मेदार की तरफ इशारा करता है? आखिर कौन है फिल्म में Rhea Chakraborty? कौन निभा रहा है महेश भट्ट का रोल? फिल्म में सुशांत की मौत का विलन आखिर दिखाया किसे जा रहा है? इस 58 सेकंड के टीजर में कहानी उसी तरह आगे बढ़ती है जिस तरह से सुशांत सिंह राजपूत के केस की इन्वेस्टिगेशन की कहानी आगे बढ़ी थी। सुशांत सिंह राजपूत की सुसाइड की ब्रेकिंग न्यूज, मुंबई पुलिस और बिहार पुलिस की इन्वेस्टिगेशन, ईडी और एनसीबी की पूछताछ वगैरह वगैरह। वैसे 58 सेकंड के इस टीजर में जो मेन एक्ट्रेस नजर आ रही हैं उनका किरदार Rhea Chakraborty से मिलता जुलता दिखता है। वहीं एक्टर अरुण बख्शी का किरदार महेश भट्ट से मिलता जुलता बताया जा रहा है। वहीं सुशांत सिंह राजपूत के पिता के रोल में नजर आ रहे हैं बॉलीवुड के दिग्गज एक्टर असरानी। हालांकि प्रोडक्शन क्वालिटी की बात करें तो टीजर देखकर ही अंदाजा हो जाता है कि फिल्म उस लेवल की नजर नहीं आ रही जिस तरह से बड़ी बड़ी बॉलीवुड फिल्मों का लेवल होता है। और इस फिल्म में वो एक्टर्स नजर आ रहे हैं जिनका करियर या तो खत्म हो चुका है या जिन्हें कोई जानता ही नहीं। हालांकि शक्ति कपूर, किरण कुमार, अमन वर्मा और सुधा चंद्रन जैसे नून चेहरे इस फिल्म में नजर आते हैं। लेकिन कुल मिलाकर कहा जाए तो न्याय का टीजर सुशांत सिंह राजपूत की डेथ मिस्ट्री की गुत्थी की कहानी है। हालांकि अगर इस फिल्म के मेकर्स इस फिल्म के जरिए सुशांत की डेथ के असली गुनहगार का खुलासा करते हैं तो उन्होंने किसे बनाया है उनकी लाइफ का असली विलन? क्या ये फिल्म सुशांत की लाइफ पर एक सिंपल डॉक्यूमेंटेशन यानी एक डॉक्यूमेंट्री है, या उनके केस को सुसाइड का रंग दिखाकर ये फिल्म उसी नोट पर ख़त्म की जाएगी जैसे सुशांत के केस को ख़त्म कर दिया गया है, या फिर ये फिल्म सुशांत के असली गुनहगार का पर्दाफाश करेगी? खैर, अब ये तो फिल्म देखकर ही पता चलेगा। हालांकि आपको बता दें कि Dilip Gulati की लिखी और उन्हीं के डायरेक्शन में बनी ये फिल्म 11 जून को थिएटर्स में रिलीज होगी। मेकर्स ये फिल्म सुशांत को श्रद्धांजलि के रूप में रिलीज करेंगे। आपको बता दें कि फिल्म में मेन किरदार Zubair Khan और Shreya Shukla निभा रहे हैं, जो कि सुशांत सिंह राजपूत और Rhea Chakraborty से इंस्पायर्ड हैं। हालांकि ये फिल्म रिलीज से पहले कंट्रोवर्सी का शिकार हो चुकी है। दरअसल खुद को सुशांत का फैन बताने वाले मनीष शर्मा नाम के समाज सेवी ने पहले डिंडोशी सिविल कोर्ट और वहां से खारिज होने के बाद बॉम्बे हाई कोर्ट में फिल्म पर रोक लगाने की मांग करते हुए याचिका लगाई थी। उन्होंने फिल्म पर फैक्ट्स के साथ छेड़छाड़ करने और सुशांत की इमेज को धूमिल करने का आरोप लगाया था और इसे लेकर हाई कोर्ट ने मनीष शर्मा से पूछा था कि वो कैसे जानते हैं कि मेकर्स फिल्म में क्या दिखाने जा रहे हैं।
वहीं फिल्म के मेकर्स ने इस फिल्म को बनाते वक्त ये बयान दिया था कि चूंकि ये फिल्म पब्लिक डोमेन में है, इसलिए इसके राइट्स लेने की ज़रूरत नहीं पड़ी। खैर, तब तक आप लोग भी हमें कमेंट सेक्शन में बताइए कि अगर आपने Nyay-The Justice का टीजर देखा है तो इस पर आपकी क्या राय है।
बॉलीवुड की latest news, gossip, film reviews, song reviews के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल crazy 4 Bollywood को। And yes, don't forget to press the bell icon ताकि हमारे चैनल पे आई कोई भी नई इंफॉर्मेशन आप बिल्कुल भी मिस ना कर पाएं।